Hello everyone, good morning, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे। स्वागत है दोस्तों आपका wifistudy live चैनल पे। मैं आपका जीएस मेंटर रोहित कुमार। दोस्तों सुबह के नौ बज चुके हैं, आप हमारे साथ जुड़े हो जहां आप देख रहे हो railway RPF technician में। तो बताइए सबसे पहले तैयारी कैसी है आपकी, पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है, और कल का मैच, वाड़ा मैच किसने देखा? आप लोगों ने देखा या नहीं देखा? Good morning, good morning, good morning everyone, good morning, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे। कल का मैच देखा आप लोगों ने या नहीं देखा? देख लिया आप लोगों ने? चलिए चलते हैं, देखते हैं, शुरुआत करते हैं क्लास की, है ना, वो तो चलता रहेगा। दोस्तों आज फिर से हम लोग चलेंगे कि जो 2014 में ग्रुप डी का पेपर हुआ था उसी के आधार पे आने वाले समय में जो आपके railway के पेपर होंगे, क्योंकि देखो हम लोग पता है आ, मतलब देखा जाए तो हम लोग यही सोचते हैं कि सर वैकेंसी आएगी तब तैयारी करेंगे। क्या बात है रत्नाकर साहब, भाई मैं भी वही ढाई तीन बजे तक मैच देखा, फिर Current Affairs बनाया, तो नींद पूरी नहीं हुई, बिल्कुल आंखें जलन दे रही है, लेकिन फिर भी क्या ही करें, वर्क is work, है ना। चलिए चलते हैं दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों आप रेगुलर हमारे साथ सुबह सात बजे जरूर जुड़िए, जहां पे आप Current Affairs देखोगे wifistudy live study exam पे। इसके अलावा दोस्तों जहां पे अभी आप rrb के लिए जुड़े हो सुबह नौ बजे और फिर दोस्तों दोपहर दो बजे एसएससी वाली क्लास में, है ना, तो आप जरूर इनरोल करिए अपने आप को। दोस्तों अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये बैच बहुत बढ़िया है, मात्र पांच सौ रुपए में पूरे सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं इस बार, तो आप एनरोल कर सकते हो दोस्तों। Good morning, good morning, good morning, है ना। इसके अलावा बच्चों मैं आपको बता दूं कि जो पांच सौ पचास है, जो कोड है गोल ट्वेंटी लगाकर एक सौ दस रुपए यानी बीस परसेंट माइनस करके चार सौ चालीस में आप बैच को परचेज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। अगर ना समझ में आए तो आपके सामने एक नंबर होगा जो six three six six nine five zero seven two six, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, WhatsApp कर सकते हो। Good morning, good morning, good morning Girish, PC, PK, Earth, Sweety, Ratnakar, क्या हाल है भाई, कैसे हो? बढ़िया। चलो आज आ जाओ आगे देखें दोस्तों। आज हम लोग जो कल हम लोगों ने देखा था कि अहमदाबाद जो ग्रुप डी का पेपर हुआ था दो हज़ार चौदह में, उसी सीरीज को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि और फिर जाकर फिर देखेंगे दोस्तों, क्योंकि कई बार फर्स्ट फर्स्ट शिफ्ट है, सेकेंड शिफ्ट है, है ना, फिर देखेंगे दोस्तों कल दूसरा, ठीक है। Good morning, good morning है ना। चलो आ जाओ दोस्तों, किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को बंधन का एक नया चार्टर बताया? देखो कई बार ऐसे सवाल आप बनाए हो, बनाते हो, लेकिन एग्जाम हॉल में पता ना क्या हो जाता है, ऐसे सवाल हम गलती कर बैठते हैं। तो दोस्तों ये जवाब देखोगे तो who described the government of India act 1935 as a new charter of bondage, तो दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। क्योंकि जब ये एक्ट पारित हुआ ना, आपको याद होगा इसके पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है, उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का ही नतीजा है कि भारत सरकार अधिनियम लाया जाता है 1935। इससे सबसे बड़ा चेंजेस जो हुआ है कि सर जो प्रांतों में द्वैत शासन है, जो प्रांतों में द्वैत शासन, जो डायरेक्शन सिस्टम है दोस्तों, सिस्टम है, ये खत्म हो गया और अब केंद्र में दोस्तों, केंद्र में द्वैत शासन की शुरुआत हो गई, केंद्र में द्वैत शासन की शुरुआत हो गई। दूसरी, दूसरी चीज दोस्तों कि जो हमारा संविधान है उस पर सबसे ज्यादा प्रभाव अगर आप देखोगे तो पड़ा है किसका, 1935 अधिनियम का, क्योंकि लगभग 250 आर्टिकल हम लोगों ने हूबहू उठा लिए हैं, है ना। तो याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, क्लियर है ना। तो याद रखिएगा 1935 को बंधन का एक नया चार्टर किसने बताया, जवाहरलाल नेहरू ने बताया। आ जाइए आगे, भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? देख रहे हो वही घिसे पीटे सवाल, मतलब सोचो कि 2014 में पेपर हुआ था, आज हम 2023 में खड़े हैं, लगभग करीब करीब 9 साल, और 9 साल के बाद भी ये सारे सवाल बिल्कुल हॉट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं जो आपके पेपर में दिखते हैं, है ना। तो आप दोस्त, दोस्तों देख सकते हो कि जो भारत छोड़ो आंदोलन की बात करें तो ये कौन है दोस्तों, कोई नहीं, यानी ऑप्शन नंबर नन। तो क्या होगा दोस्तों, Lord Linlithgow, Lord Lin, Lord Linlithgow, है ना, लिथगो। अब देखोगे 1936 से लेकर 1943 तक इनका कार्यकाल है। इनके समय में कौन-कौन सी घटनाएं घटती हैं, क्विट इंडिया मूवमेंट, फिर दोस्तों second world war, second world war भी हो जाता है उन्नीस सौ उनतालीस से 45 में। फिर दोस्तों इसके अलावा देखोगे आप कि जो इंडिविजुअल सत्याग्रह, इंडिविजुअल सत्याग्रह, तो जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट होते हैं वो आपको सब याद रखना पड़ेगा दोस्तों, है ना। तो क्या होगा, लॉर्ड माउंटबेटन दोस्तों आपको याद होगा कि ये अंतिम जो वायसराय थे और first governor general after independence, जिन्होंने तीन जून प्लान, तीन जून प्लान लेकर आए थे, है ना। और इरविन दोस्तों 1926 से 1931, 26 से 1931, जो गांधी इरविन पैक्ट, नमक सत्याग्रह इत्यादि होता है, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट दोस्तों, पृथ्वी से की सतह से वायुमंडल की निम्न परतों को अरेंज करिए, क्या होगा, mesosphere, troposphere, stratosphere, thermosphere. Question number 3 बताइए क्या होगा।
Arrange the following layers of atmosphere vertically from the surface of the earth. पृथ्वी की सतह से वायुमंडल के निम्न परतों को व्यवस्थित करें। तो दोस्तों अगर आप देखोगे तो ये क्या निकल कर आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। मतलब सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर है, फिर आप देखोगे स्ट्रेटोस्फेयर है, फिर मेसोस्फीयर है, फिर थर्मोस्फेयर है और फिर एक्सोस्फीयर है। यानी टोटल अगर हम पृथ्वी के वायुमंडल की बात करें तो देयर आर फाइव लेयर। पृथ्वी के वायुमंडल में पांच परत है। कितने परत है? पांच परत है दोस्तों, यानी ट्रोपो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और बाह्य मंडल, है ना। आप ये देख सकते हो कि पृथ्वी के वायुमंडल को पांच मुख्य परतों में डिवाइड किया गया है। किसमें? पांच परतों में। अगर आप ये इमेज देखोगे तो दोस्तों जो खास मुख्य मुख्य बातें हैं उस पर फोकस कर लेते हैं कि ट्रोपोस्फेयर दोस्तों जिसमें सबसे ज्यादा मौसमी घटनाएं घटेंगी, आप ये देख सकते हो दोस्तों मौसमी घटनाएं किसमें, ट्रोपोस्फेयर में। फिर स्ट्रेटोस्फेयर जाएंगे जो बिल्कुल स्टेबल है, शांत है, जहां पर आपका एयरक्राफ्ट उड़ान भरेगा, जहां पर दोस्तों ओजोन लेयर है, है ना। फिर दोस्तों मैं जो मेसोस्फीयर देखोगे तो मेट्योर्स उल्का पिंड से हमें बचाता है। फिर थर्मोस्फीयर में इसके स्पेस क्राफ्ट है दोस्तों, और ऑरोरा लाइट आपको थर्मोस्फीयर में देखने को मिलता है। और सैटेलाइट की बात करें तो वो एक्सोस्फीयर है आपका सबसे बाहरी, है ना। तो ये चीजें याद रखिएगा बिल्कुल, कई बार एग्जाम में पूछता हम गलती कर बैठते हैं। तो 50 किलोमीटर तक आपका स्ट्रेटोस्फीयर दिखता है, 50 से 80 मेसोस्फीयर है, और 80 से लेकर एक्सोस्फीयर तक दोस्तों थर्मोस्फीयर है, और फिर 700 से लेकर बिल्कुल बियॉन्ड जहां बिल्कुल अंतरिक्ष विलीन हो जाती है उसके ऊपर है, है ना। तो ये याद रखना। आ जाइए आगे देखिए, यूएनओ की नवीनतम आधिकारिक भाषा क्या है दोस्तों? What is the latest official language of the UNO? रूसी, अरबी, चीनी, स्पेनिश। क्वेश्चन नंबर चार, यूएनओ की नवीनतम आधिकारिक भाषा क्या है? What is the latest official language of the UNO? UNO को, यूएनओ की नवीनतम आधिकारिक भाषा रूसी, अरबी, चीनी, स्पेनिश, क्या निकल कर आएगा? नहीं, स्थापना नहीं पूछा है अर्थ साहब, स्थापना नहीं पूछा, ये पूछ रहा है नवीनतम भाषा क्या है। आप तो स्थापना बता रहे हो, स्थापना मैंने थोड़ी पूछा, मैंने पूछा कि तो नवीनतम भाषा क्या है। जैसा कि हम जानते हैं छह भाषा है मुख्य रूप से। तो दोस्तों यूएनओ की नवीनतम भाषा की बात करें, आधिकारिक भाषा की बात करें तो अरेबिक है। क्या है? अरबी है, अरेबिक है। जैसा कि आप जानते हो छह भाषा है, छह भाषा बोली जाती है, है ना। कौन कौन? तो ये आपका जो छह भाषा, जिनमें से दोस्तों फ्रेंच और स्पेनिश, फिर इंग्लिश और फिर अरबी और फिर चाइनीज या मैंड्रिन और फिर रशियन, फिर रशियन।
है ना। तो दोस्तों टोटल छह भाषा है दोस्तों। 1945 में संयुक्त राष्ट्र की स्थापना के बाद से कौन कौन भाषा रही है? जब स्थापना था 1945, 24 अक्टूबर को जब स्थापना हुआ तो उस समय पांच भाषा थे, चीनी, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी और स्पेनिश। लेकिन दिसंबर 1973 में, दिसंबर 1973 में अरबी को एक आधिकारिक भाषा के रूप में जोड़ा गया, जो कुल भाषा छह हो गई है ना। आ रही बात है समझ में? तो याद रखिएगा ये छह लैंग्वेज टोटल हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज छह है। इसीलिए कहते हैं क्वेश्चन पर फोकस करिए। यहां पूछ रहा है यूएनओ की भाषा, आप बता रहे हो यूएनओ का महासचिव कौन है, आप बता रहे हो यूएनओ की स्थापना कब हुई थी, है ना। तो चीजों को याद रखिएगा बिल्कुल। ओके, चलिए आ जाइए नेक्स्ट की बात करें। शेरशाह द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रंक रोड पंजाब को किस क्षेत्र से जोड़ती है? The Grand Trunk Road built by Sher Shah connected Punjab with which region? Sher Shah आपको याद होगा दोस्तों, जिन्होंने जीटी रोड बनाया है ना। तो ग्रैंड ट्रंक रोड पंजाब को किस क्षेत्र से जोड़ती थी? आगरा से जोड़ती थी, पूर्वी बंगाल से जोड़ती थी, लाहौर से जोड़ती थी, मुल्तान से जोड़ती थी, क्या निकल कर आएगा? चलिए जवाब आना शुरू हो गया लाहौर, रुझान दिखना शुरू हो गया लाहौर। दोस्तों याद रखिएगा कि शेरशाह द्वारा निर्मित, जो आपको याद होगा कि ये सोनार गांव, सोनार गांव से लेकर पेशावर तक, पेशावर तक जोड़ा बनाया गया। अब सोनार गांव कहां है दोस्तों? ये बांग्लादेश में है, जिसे पहले पूर्वी बंगाल कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पूर्वी बंगाल। क्या कहा जाता था? पूर्वी बंगाल कहा जाता था। तो ना आज हमारे पास सोनार गांव है ना पेशावर है। तो आज दोस्तों जो एन एच टू देखते हो, एन एच टू है ना, जो बिहार झारखंड होते हुए उत्तर प्रदेश होते हुए दिल्ली आती है, तो ये कोलकाता से, कोलकाता से लेकर दोस्तों आपको अमृतसर दिखेगा, अमृतसर दिखेगा, और फिर भाया एन एच वन जो है वो आपका दिल्ली तक आ जाता है। इसीलिए हम कोलकाता टू दिल्ली कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, है ना, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट दोस्तों। चंद्रमा पर कोई जीवन नहीं है क्योंकि यहां क्या उपलब्ध नहीं है? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, जल। क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलो, हाँ, जिसे सड़क के आजम कहा गया, जिसे जीटी रोड लॉर्ड ऑकलैंड ने कहा था। तो दोस्तों चंद्रमा पर कोई जीवन नहीं है क्योंकि यहां पे वाटर, जल उपलब्ध नहीं है, क्योंकि यहां पे जल उपलब्ध नहीं है, O2 नहीं है, इसीलिए हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हो वायुमंडल भी तो नहीं है, वायुमंडल भी नहीं है। मान लो हम चले भी गए तो बात करने के लिए सोचना पड़ेगा, इशारे इशारों में बात करेंगे, इशारों इशारों में बात करेंगे, है ना। तो वायुमंडल भी नहीं है और जल भी नहीं है दोस्तों।
तो चंद्रमा पर ना कोई वातावरण है, ना मौसम और ना ही कोई जल का महासागर। इसकी सतह क्या एक परपेचुअल वैक्यूम है। क्या है? परपेचुअल वैक्यूम है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। चलिए आ जाइए नेक्स्ट। मदन मोहन मालवीय को महामना की उपाधि किसने दी थी? Who gave the title of Mahamana to Madan Mohan Malviya? Rabindranath Tagore, Gopal Krishna Gokhale, Mahatma Gandhi, Bal Gangadhar Tilak. Question number 7। Sir oxygen भी तो नहीं है। बिल्कुल मेरे भाई, जब जल की बात करेंगे तो इसमें ऑक्सीजन नहीं आएगा, मुझे आप बता दीजिए, इसमें ऑक्सीजन नहीं आएगा? आएगा ना ऑक्सीजन। हम मान लो ऑक्सीजन लगा के गए हैं ना, ऑक्सीजन लगा के गए हैं, घूमे हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो कमी देखेंगे किसकी कमी है? जल की ना, ऑक्सीजन तो है ना उसमें। तो दोस्तों मदन मोहन माल जो मदन मोहन मालवीय को महामना की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी थी। किसने? रविन्द्रनाथ टैगोर ने दोस्तों। और आपको याद होगा कि मदन मोहन मालवीय को 2015 में मदन मोहन मालवीय और वाजपेयी जी की वाजपेयी जी को साथ में भारत रत्न प्रदान किया गया है, भारत रत्न सौंपा गया है। ठीक है। अरे कितने पानी लेके जाओगे यार, कैसी बातें करते हो भाई। एक चीज समझो कि जब जो ऑब्जेक्टिव सवाल है, ऑब्जेक्टिव सवाल है, हम बेटर ऑप्शन को फोकस करते हैं। किसे करते हैं? बेटर ऑप्शन को फोकस करते हैं, है ना। ले जाने के तो सब ले जाओ, फिर किसने रोका है? आप सब कुछ ले आ सकते हो, लेकिन कितना? तो आर एन टैगोर दोस्तों याद रखिएगा, है ना। तो गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा और मदन मोहन मालवीय को महामना का खिताब दिया था। आपको याद होगा कि गुरुदेव की उपाधि जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर को महात्मा गांधी ने दिया था, और गांधी जी को महात्मा की उपाधि 1917 जब चंपारण सत्याग्रह था, चंपारण सत्याग्रह दोस्तों, है ना, सत्याग्रह, तब की बात है ये, ठीक है। ओके, आ जाओ नेक्स्ट की बात करें दोस्तों। आना सिक्का किसने जारी किया? आना सिक्का, who issued the coin anna? Shahjahan, Akbar, Jahangir, Aurangzeb. Question number 8। चलिए तो आप देखोगे आना सिक्का की बात करें तो यह शाहजहां के द्वारा जारी किया गया है, जबकि एक क्वाइन होता है बहलोली क्वाइन, बहलोली क्वाइंस। ये दोस्तों बहलोल लोदी चलाता है दोस्तों, है ना। और ये बहलोली सिक्का जो है वो अकबर के समय तक चलता रहा, ये अकबर के टाइम तक चलता रहा, है ना। तो याद रखिएगा बहलोली क्वाइन जो बहलोल लोदी ने चलाया, एकमात्र ऐसा क्वाइंस था जो अकबर के चलता तक चलता रहा, जबकि आना सिक्का किसने चलाया था? शाहजहां ने चलाया था, ठीक है। शाहजहां की बात करें दोस्तों तो आपको याद होगा कि 1627 में गद्दी पर बैठा और सोलह सौ सत्तावन अट्ठावन में इसको मार दिया, कैद कर लिया इसका बेटा औरंगजेब, है ना, आगरा के किले में। आ जाओ नेक्स्ट दोस्तों, शाहजहां ने आना सिक्का जारी किया। अपने समय में उन्होंने सिक्के पर अपनी छवि छापी और अपना और नूरजहां का नाम अंकित किया। तो हम कह सकते हैं राजा रानी का सिक्का, राजा रानी का सिक्का जो सबसे पहले राजा रानी का सिक्का भारत में चलाने वाला शासक कौन है? समुद्रगुप्त है। कौन है दोस्तों? समुद्रगुप्त। कौन है? समुद्रगुप्त है, याद रखिएगा। और नूरजहां आपको याद होगा दोस्तों, जिसका वास्तविक नाम अगर देखोगे तो क्या है? अर्जुमंद बानो बेगम है क्या? मेहरुनिसा। कौन है दोस्तों? मेहरुनिसा, मेहरू निसा, है ना। कौन है? मेहरुनिसा, याद रखिएगा। कौन है? मेहरुनिसा। ओके, आ जाओ नेक्स्ट। भारत में कितने राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया है? How many common Commonwealth Games have been organised in India? Bharat में कितने राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया दोस्तों? तो दोस्तों एक, अच्छा एक मिनट रुकना जरा सा, मैं कुछ, मैंने कुछ गलती करा क्या? एक मिनट रुक जाओ मेरे भाई, एक मिनट रुकना मेरे भाई। यहां पे नूरजहां ना होके ना, यहां पे मुमताज महल हो जाएगा, है ना, मुमताज महल। वही तो मैंने देखा कुछ गलती हुई यार, मुमताज महल, क्योंकि नूरजहां इसकी मम्मी थी, मम्मी थी क्या? नहीं, है ना, तो ये मुमताज महल हो जाएगा, माफी चाहेंगे, है ना, मुमताज महल, क्योंकि नूरजहां किसकी पत्नी थी? जहांगीर की। आप लोग भी कुछ नहीं बोलते हो यार, है ना, आप लोग भी कुछ नहीं बोलते हो, बताओ, ध्यान देना चाहिए ना। नूरजहां मम्मी नहीं, सौतेली मम्मी थी नूरजहां, ठीक है, सौतेली मम्मी थी, ठीक है ना, भूलना मत। चलो आ जाओ आगे दोस्तों। भारत में कितने राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया? तो एक राष्ट्रमंडल खेल हुआ दोस्तों, कब? 2010 में। कहां पे? दिल्ली में। 2010 में दिल्ली में, याद रखिएगा। आ जाइए आगे, ठीक है। तो कब हुआ था? 2010 में दोस्तों, है ना, जो सबसे ज्यादा जो मेडल भारत यहीं जीता था, ठीक है, 38 स्वर्ण जीता था। कितने? 38 स्वर्ण, है ना।
ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। गुस्सा हो जाते हैं बेटा, ऐसा तो ना गुस्सा हो जाते हैं, तुम्हारे अनवांटेड कमेंट से गुस्सा होते हैं। अब आपको एक बहाना मिल गया कि सर गुस्सा हो जाते हैं, है ना। इतना तो पा, मतलब पागल तो हैं हम, लेकिन इतना ही तो इतना भी तो पागल नहीं है कि कुछ भी बात में गुस्सा हो जाए। अनवांटेड चीज करते हो, पूछते हो तभी, क्योंकि एक तो क्लास कम मिलता है, तीस मिनट की क्लास हो गई अब, उसमें भी अनवांटेड कमेंट्स आते हैं। तो भारत ने पहली बार दोस्तों उन्नीस सौ चौंतीस में लंदन में दूसरे राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था। आ जाइए आगे। फाइबर ऑप्टिक संचार में सिग्नल किसके रूप में यात्रा करता है? Light wave, radio wave, microwave, electric wave. Question number दस। और सारे बच्चे हैं उन पर गुस्सा नहीं होते, आप पर गुस्सा हो जाते हैं, है ना। तो फाइबर ऑप्टिक संचार में सिग्नल किसके रूप में यात्रा करता है दोस्तों? तो वो लाइट वेव है, प्रकाश तरंग है। क्या है दोस्तों? लाइट वेव, प्रकाश तरंग। आगे देखिए, तो फाइबर ऑप्टिक्स आपको याद होगा दोस्तों, नरेंद्र कपानी, नरेंद्र कपानी। फाइबर ऑप्टिक्स क्या है दोस्तों? नरेंद्र कपानी, है ना, ऑप्टिकल फाइबर नरेंद्र कपानी। ठीक है, अब ये नेक्स्ट दोस्तों, राज्य का कार्यकारी प्रमुख कौन होता है? जल्दी, राज्य का कार्यकारी प्रमुख, तो आपको याद होगा दोस्तों, राज्य का कार्यकारी प्रमुख कौन होगा? राज्यपाल, जस्ट लाइक अ प्रेसिडेंट। तो आर्टिकल नंबर एक सौ चौवन से कार्यकारी प्रमुख, और ये आर्टिकल नंबर तिरपन से, और रियल की बात करेगा तो मुख्यमंत्री, और केंद्र में प्रधानमंत्री, केंद्र में प्रधानमंत्री, है ना। अजय आगे, कौन सा देश भारत में एफडीआई में पहले स्थान पर है? Which of the following country ranks first in FDI in India? Question number बारह। तो आपको याद होगा दोस्तों, एफडीआई में दो हज़ार चौदह में भी वही है और आज भी यही है। तो सिंगापुर है दोस्तों। कौन है? सिंगापुर। उस समय भी सिंगापुर था और आज भी सिंगापुर है। तो आप देखोगे कि जो डेटा आया है दो हज़ार बाईस तेईस में अप्रैल दिसंबर से, तो दोस्तों सबसे बड़ा इन्वेस्ट जो निवेशक है वो सिंगापुर है, और दूसरे नंबर पे फिर मॉरिशस है, दूसरे पे मॉरिशस है, पहले पे सिंगापुर फिर मॉरिशस दोस्तों, है ना, और फिर अमेरिका, तब जाकर यूएई, नीदरलैंड, यूके इत्यादि। ठीक है, याद रखिएगा। आ जाइए आगे, भारत का कौन सा राज्य लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है दोस्तों? Which state is the largest producer of iron ore in India? Jharkhand, Andhra Pradesh, Odisha, Paschim Bengal. Question number तेरह। तो आपको याद होगा, इसीलिए कहते हैं संडे का मैराथन जरूर करिए, क्योंकि संडे के मैराथन में सारे क्लास क्वेश्चंस का फिर से एक बार रिवीजन हो जाता है। तो दोस्तों आप झारखंड लगाओगे, बिल्कुल गलत, ओडिशा। उत्पादक की बात कर रहा है, क्या कर रहा है? प्रोड्यूसर की बात कर रहा है दोस्तों। तो which is the largest producer of iron ore, तो ओडिशा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है दोस्तों। प्रोड्यूसर की बात कर रहा है, क्वेश्चन आराम से पढ़िए पहले, ठीक है, तो याद रखिएगा दोस्तों। भारत में सर्वाधिक लौह अयस्क भंडारण अगर पूछता तो अब कर्नाटक हो गया, स्टोरेज में कर्नाटक है, बाबा बुदन की पहाड़ियां जो कॉफी के लिए फेमस भी फेमस है, जबकि सर्वाधिक उत्पादन दोस्तों ओडिशा राज्य में होता है। लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडारण वाले राज्य की बात करें तो कर्नाटक नंबर वन पे, ओडिशा नंबर दो पे, झारखंड नंबर तीन पे, छत्तीसगढ़ नंबर पांच चार पे और फिर आंध्र प्रदेश। जबकि प्रोडक्शन की बात करें तो ओडिशा नंबर वन पे, छत्तीसगढ़ दो, कर्नाटक तीन, झारखंड चार है। तो ये पूरी की पूरी स्टोरी देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। मैंने कई बार मिनरल वाले क्लास में जो दोपहर दो दोपहर दो बजे वाले क्लास में सारा कराया है मैंने, है ना। आ जाओ आगे दोस्तों, विश्व की बात करें तो भारत चौथे नंबर पे है, चाइना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील और भारत। जैसे चाबी याद रख लीजिए, चाबी तो चाबी कैसे, चाइना नंबर वन पे, ऑस्ट्रेलिया नंबर दो पे, ब्राजील नंबर तीन पे और इंडिया नंबर चार पे, चाबी। ठीक है, चलिए आज नेक्स्ट। बंबई में आयोजित कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? Who presided over the first session of Congress held in Bombay? W C Banerjee, Surendranath Banerjee, Dadabhai Naoroji, A O Hume. Question number चौदह। तो आपको याद रखने को दोस्तों, ये कौन है? डब्ल्यू सी बनर्जी है, जबकि ए ओ ह्यूम ये फाउंडर हैं, ये फाउंडर हैं। कब की बात है सर? ये अठारह सौ पचासी की बात है। कहां पे? तो बंबई में, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में दोस्तों, है ना। आ जाइए आगे। प्रथम पेशवा कौन था? Who was the first Peshwa? देख रहे हो कितने कैसे सवाल पूछे गए, ये अपने आप में बहुत टफ सवाल था भाई उस समय, ग्रुप डी का क्वेश्चन है ये। तो प्रथम पेशवा की बात करें दोस्तों तो बालाजी विश्वनाथ प्रथम पेशवा थे, और बाजीराव सेकेंड, जो बाजीराव सेकेंड ये लास्ट पेशवा, ये अंतिम पेशवा दोस्तों, याद रखिए बालाजी विश्वनाथ। ठीक है, आ जाइए आगे। कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्वेश्चन नंबर सोलह। चलिए, तो आप देखोगे कि मूलभूत अधिकार नहीं है दोस्तों, संपत्ति का अधिकार ये किसमें था? ये नाइनटीन एफ में था। लेकिन आपको याद होगा सर चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर से इसे हटाकर आर्टिकल नंबर तीन सौ ए में लाया गया, जो अब ये लीगल राइट हो गया, ये अब लीगल राइट कानूनी अधिकार हो गया। क्या हो गया? लीगल राइट हो गया, याद रखिएगा। विषम को ज्ञात करें, अदरक, लहसुन, मिर्च, आलू, क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। अब इसे आप रीजनिंग मान लो या साइंस मान लो, तो दोस्तों क्या ये मिर्च है? क्यों? अदरक, लहसुन, आलू ये सब क्या है? सब स्टेम है। क्या खाते हैं? सब स्टेम खाते हैं, सब तना खाते हैं। ठीक है, पोटैटो कैसे छाट रहे हो? पोटैटो कैसे अलग कर दिया? मिर्च तो होगा, सबका तना खाते हैं। ठीक है, आ जाओ आगे। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? सोलह सितंबर, तीस जनवरी, चौदह नवंबर, पांच अक्टूबर, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। चलिए, when teacher day celebrated, तो आपको याद होगा दोस्तों, यहां 5 सितंबर ना पूछ के 5 अक्टूबर पूछा, मतलब क्या पूछ दिया? इंटरनेशनल वाला। क्या पूछ दिया? इंटरनेशनल वाला दोस्तों। 16 सितंबर ओजोन डे, 30 जनवरी शहीद दिवस गांधी जी, और 14 नवंबर बाल दिवस या मधुमेह दिवस। 14 नवंबर बाल दिवस या मधुमेह दिवस याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, आईसीसी के पूर्व मुखिया एन श्रीनिवासन के दामाद जिनका नाम मैच फिक्सिंग स्कैंडल में आया था का क्या नाम है? देख लो, 2014 के सवाल हैं, ये 2013 की घटना थी उस समय आपके सामने देख रहे हो। तो बिंदु सिंह, टी सुब्रमण्यम, गुरुनाथ मयप्पन, इनमें से कोई नहीं। भाई साहब ये सीएसके की बात है और कल तो सीएसके ने बाजी मार लिया है ना। तो दोस्तों ये क्या है? ये गुरुनाथ मयप्पन थे जो 2013 में नाम उछला था, आपको याद होगा, है ना। 2013 की करंट अफेयर सही है। नेक्स्ट, चीनी तीर्थयात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? Chandragupta second, Ashoka, Samudragupta, Harshavardhan, question number 20। चलिए तो दोस्तों आपको याद होगा चीनी तीर्थयात्री फाहियान की बात करें, ये चंद्रगुप्त फर्स्ट में, और ये पहले फर्स्ट जो चाइनीज ट्रैवलर थे, पहले चीनी यात्री थे, ठीक है, पहले। और हर्षवर्धन के समय वेनसांग आता है दोस्तों, है ना, वेनसांग, जिसे यात्रियों का राजकुमार कहते हैं, जिन्होंने सीयू को लिख दिया, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाते हैं? 8 सितंबर, 8 मार्च, 22 मार्च, 16 सितंबर, क्वेश्चन नंबर 21 क्या होगा? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की बात करें तो यह 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 8 मार्च महिला दिवस, महिला दिवस, 22 मार्च दोस्तों जल दिवस, जल दिवस, बिहार दिवस जो भी बोलिए, और 16 सितंबर दोस्तों अभी हमने बताया ओजोन डे, क्या ये ओजोन डे है ना। आ जाइए नेक्स्ट, बाबर मूलतः कहां से आया था? Where where did Babur came to India? Babur मूल रूप से कहां से आया था? तो आपको याद होगा दोस्तों बाबर मूल रूप से फरगना का निवासी था, जो 14 फरवरी 1483 को जन्म होता है दोस्तों, और ये 1526 में इब्राहिम लोदी को मार के भारत आया था, है ना, पानीपत के पहला युद्ध में, ठीक है। मध्य प्रदेश की कार्यालयी भाषा कौन सी है? देख रहे हो, what is the official language of Madhya Pradesh, कैसे पूछा, कहां से पूछा, देख लो आप। तो दोस्तों what is the official language of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh की कार्यालयी भाषा कौन सी है? भील, हिंदी, मालवाई या इनमें से कोई नहीं। आसान सवाल है मेरे भाई, बस केवल आपसे केवल कंफ्यूज कराया है, केवल कंफ्यूज कराया है हिंदी, क्योंकि जितने भी नॉर्थ इंडिया हैं, जितने भी नॉर्थ इंडियन स्टेट हैं, आप किसी का भी ले लो, है ना, यूपी, झारखंड, बिहार, एमपी, छत्तीसगढ़, वो सब के सब क्या है, हिंदी है। सेकेंड लैंग्वेज भले जो हो, सबके हिंदी है दोस्तों, है ना। तो आर्टिकल नंबर 343 ऑफिशियल लैंग्वेज। नेक्स्ट, भारत का कौन सा परमाणु शक्ति स्टेशन पूर्णतः स्वदेशी है? कलपक्कम, नरौरा, रावत भाटा, तारापुर, क्वेश्चन नंबर 24।
केवल आपसे कंफ्यूज, केवल आपसे कंफ्यूजन कराया बस, और कुछ नहीं है। तो दोस्तों आपको याद होगा भारत का कौन सा परमाणु शक्ति दोस्तों? कलपक्कम, जो कहां पे? तमिलनाडु में है। नरौरा यूपी, रावतभाटा राजस्थान, तारापुर महाराष्ट्र, तारापुर महाराष्ट्र। तो क्या होगा? कलपक्कम होगा, है ना। राधे राधे जी, कलपक्कम होगा दोस्तों। नेक्स्ट तारापुर दोस्तों ये पहला कमर्शियल है भारत का जो महाराष्ट्र में उपस्थित है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अजंता गुफाओं की चित्रकला का मुख्य विषय क्या है? What is the main theme of Ajanta caves painting? Radha Krishna Leela, ज्ञान उपदेश, बुद्ध की करुणा, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 25। जायसवाल साहब लेट हो गए आज, ये क्लास अब आधे घंटे की हो गई, 30 मिनट की, क्योंकि मैम आई है ना, रायना मैम, उनकी क्लास लगेगी साइंस की 10:30 बजे, ठीक है, और इसके बाद आकाश सर की मैथ लगेगी। तो दोस्तों ये क्या होगा? बुद्ध की करुणा, बुद्ध की करुणा याद रखिएगा। अब देख सकते हो दोस्तों कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में सह्याद्री की पहाड़ियों में स्थित अजंता में कुल 30 गुफाएं हैं। कितने? 30 गुफाएं हैं। और गुफाओं में दोस्तों जो सोलहवीं गुफा है उसमें मुख्य रूप से मरणासन्न राजकुमारी और महात्मा बुद्ध के उपदेश का है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये था आज का सेशन। अभी मेरी क्लास होगी आपकी स्पेशल क्लास दस बजकर पांच मिनट पे, आप रेगुलर जुड़िएगा। ये क्लास अब आधे घंटे की होगी, इसलिए क्योंकि फिर 10:30 बजे साइंस की अलग रखी गई है मैम की, है ना। आप मेरे साथ सुबह 7 बजे भी करंट अफेयर के लिए जुड़ सकते हो, 9 बजे यहाँ पे, 2 बजे एसएससी पे और 10:05 पे स्पेशल क्लास। दोस्तों अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा, है ना, क्योंकि गोल 20 लगाकर मात्र 440 रुपए में, क्योंकि 20% कम हो जाएगा इस कोड को लगाने के बाद, आप ये पूरी लेक्चर देख सकते हैं। खासकर मैं जोर दूंगा इंग्लिश के 75 लेक्चर हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बाकी बात मैथ 60, रीजनिंग 35, इसके बाद पूरे जीके देख सकते हो, geography, science, current affairs, economics, history, polity, है ना। अगर आप तैयारी कर रहे हैं दोस्तों सीएचएसएल की, तो आपके लिए सम्राट बैच है ये, जो 1 जून से शुरू हो रहा है। इसका भी प्राइस वही है, सेम है, 550 रुपए रखे गए हैं। यहाँ भी गोल लगाओगे 20 तो यहाँ भी दोस्तों आपका 110 रुपए कम हो जाएगा, 440 में, है ना। ये भी सारा कुछ देख सकते हो आप कि पूरी की पूरी जो शेड्यूल ये आपके सामने है, है ना। ये 1 तारीख से शुरू हो रहा है दोस्तों। ओके, चलिए तो मिलते हैं दोस्तों। अगर कोई क्वेरी हो बैच से रिलेटेड तो ये नंबर है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो या मैसेज कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों फिर वाईटी पे दोपहर 2 बजे, और अभी दस बजकर पांच मिनट पे स्पेशल क्लास है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।